स्याव्स के बीटियो के लिए करें रही ही हैं तो यह वीडियो को सब्सक्राइबर्स के लिए एतना प्यार दिया इतना सपोर्स किया अभी तक उन सबके लिए तो यह रीजन है वीडियो उनाने का की मैंने मेरे चानल का नाम जो है अब ड़ी रेसिपी आप लोगों के सामनेज लेकर आसकती हूं, मैं परसेनली मेरी बात करहेँ हैं जो मैं खाते हूं किस प्रकार से खर में ऐसा खाएंगे जो सात्विक होगा क्या से जाएंगे अन्वैसा होगा मन तो अगर हम सात्विक खाना काते हैं तो हमारा दिमाग, आचरण, विचार्ण सब उसी प्रकार से सात्विक हो जाते हैं तो इसलिए उन्ही सब चीजों को ध्यान में रखते हुए अब जो है चैनल की लाइन वही रहेगी रेसिपीज ही हैं बड़ बना नहीं को दिस लोगों को यह बड़ा विडम्बना रहती है दिमाग में ड़वता है ऑद बहुत ही इस यह काते हैं, यह बहुती स्वादिश खाना नहीं खाते हैं उनका तरीका अलग होता है उन रेसिपीस को बनाने का वो तरीका बहुत ही पवित्र बहुत ही साथ्विक होता है तो इसलिए अब इसके बाद से चानल पर जितनी भी वीडियो आएंगे वो सारे विताउट अनियन गालिक रहेंगे और वो फूड रहेगा जो भगवान को प्रशाद रूप में भोग लगाकर प्रशाद रूप में खाया जा सकता है इसलिए इसका नाम महा प्रसादम किया है और दूसरी चीज़ कि आप सभी जिम क्यों कि मैं आपको एक्स्पीरिम्स शेर करती हूँ क्या है तो अभी मैंने कुछ एक लास जोइन करी है उन क्लास को करने से मुझ में एक कुछ एक चेंज़ आरहे हैं तो न चेंज़ को ध्यान में रखते हुए मुझे ये वाला जो चेंज है मेरे चांडर के नाम का ये बहुत अच्छा लगा तो इसलिए यही मैसेज मेरे सब्सक्राइबर्स को देने के लिए मैं यहाँ पर आई थी चैनल के साथ में बने रहिएगा बहुत ही अच्छा कंटेंट आने वाला है बहुत ही गजब की रेसिपीज आने वाली है बहुत स्वाधिश्ट बहुत बढ़िया बहुत आसान तरी के से बनने वाली व्लॉग्स भी आएंगे और बहुत ही अच्छा कंटेंट अब इसके बाद पर आएगा तो बने रहिएगा अपना प्यार चर से देते आए हैं ऐसे प्यार देते रहिए और दूसरी लोगों को भी चैनल को आगे बढ़ाईए शेयर करें सब्सक्राइब कर आप लोगों से बहुत ही जल्द मिलती हूं एक और नए वीडियो के साथ में हरे कृष्णा